एलो क्लास इस इज़ दो क्लास ने एके चैपटर नंबर 2 में है तो चलिए इसको जूर करते हैं यह आपका चैपटर कोकशन कोशन के गई है गया है जिसमें आपके जो आनिमल के यह वो डिसरे से क्या कर देगे हैं इंटर चैंज कर दिया गया है are these animals looking funny देखने में the animals काफी फ़नी हैं आपे these artists have drawn wrong ears on the head of the animals तो artist ने क्या कर दिया है जो भी animals उनके head पे जो भी ears है उनको क्या कर दिया गया है दूसरे से interchange कर दिया गया है give correct ears to the animals in the shape given below तो आपको क्या करना है इसको देखना है और इनको correct करना है ओके तो जैसे elephant elephant पे देखोगे elephant की head पर किसका यह रहे वो है mouse का ओके दैन second आपके पास है rabbit तो rabbit के उपर देखोगे वो किसका यह रहे ध्यान से देखो आप लो anyone guess guess करो आप तो वो है आपका dog का ओके third mouse mouse को आप ध्यान से देखो तो mouse पे किसका यह रहे वो है आपका giraffe का okay third देखो आपके पास है giraffe यह giraffe है इतने large ear जो हो किसके होते हैं वो elephant के होते हैं तो यहाँ पर answer क्या होगा आपका elephant अब देखो dog हमारा dog है वो किसका यह रहा है rabbit का rabbit okay next buffalo buffalo के पास जो एर है वो किसका है वो है आपका deer का और deer के पास किसका यह रहे वो है आपका buffalo का तो जो भी अनिम्म से देखो दरसल वो क्या है interchange हो गया है elephant के पास mouse का है तो mouse के पास किसका है जिराफ का आपके पास किसका है तो आप इसको गया करना इस टेवल को फिल अप करना आपके बुक में भी है उसको देखना इस तरह से टेपल अब ट्रॉप करना अनिमल एयर अनिमल एयर और इसको आप करेट करना next one different animals have different kinds of year आप देखोगे तो animals के जो year होते है यह different animals पर different तरह होते हैं Among the animals given below तो आपकोई animals जो देख रहा है कि कि Which one has years that can you see То kush animals को आपको year दिखेंगे कुछ में आपको नहीं दिखेंगे इन विच Can you not see the years जिसमें आपको नहीं दिख रहा है write the table given below तो आपके पास जो table दी गई है this one table ये जो आपके पास animal's name है उनको आप identify करो किसमें year आपको दिखता है किसमें नहीं दिखता है तो deer में दिखता है यहाँ पर आपके answer होगा deer होगा आपका यहाँ फ्रॉग frog यहाँ पर होगा क्योंकि frog में आपको नहीं दिखेगा fish fish में भी आपको नहीं दिखेगा ant में भी आपको नहीं दिखेगा crew में भी आपको नहीं दिखेगा tiger में होगा हमारे पास sparrow sparrow में भी आपको नहीं दिखेगा buffalo में होगा आपका स्नैक में नहीं होगा लिज़र्ट करते तो ड्याफ इसमें रहे गांग के आपका ए्सेर्ट के निफे मिंग थि सुर्ड है। निफें भू समने लोगार तो उन देखें हैं कुछ में आपको दिखते हैं कुछ में आपको नई दिखते हैं कुछ में इंटर्नली एर होते हैं ठीक है तो आप इस टेबल्स को क्या करना इस टेबल्स को ट्रॉ करना उसको जो आलिमल से उनको क्या करना विल्कल होता है तो आप आप इस अने मिलेगा अवर्ण को भी सुनाईा देता है पर इनको इनग इंटर्नली होता है आपका का टास्क यह है कि find out some other animals which have ear that we cannot see write the name तो आपको क्या करना है कुछ ऐसे animals के नाम लिखने हैं आपको जिनको हम जिनकी ears को नहीं देखवाते हैं एक्जामपल तो पर मैं बता दे रहा हूं जिसे बिजन हैं कोक्रोच है फ्लाई है एंट है एसे ठीक है तो बहुत से ऐसे हैं अनिमल्स जिसमें आपको यह देखने मिलेगा आप और भी आनिमल्स के अनिमल में होता है तो वह होता है आपका अलिफेंट में ओके एन आनिमल्स जिसमें आपको इस तरह का देखने को मिलेगा एर एन आनिमल्स जिसमें आपको इस तरह का देखने को मिलेगा एर एन आनिमल्स जिसमें आपको इस तरह का देखने को मिलेगा एर आनिमल्स जिसमें तो आपको एक्जाम्पल में बता रहा हूँ, तो आपका जो फॉर्स वह अलिफ लाइक होगा, सेखिंड आपका लिफ लाइक होता है, थार्ड वन इस देखने हूँ का आपको बहुत से अनिमल्स है, इसमें आपको हेड पी यह देखने मिलते हैं, ऐसे कि आपको बोस साइड जो कर हम बात किरें, यह की तो आपको देखो, नॉर्मली टाइगर है, लाइन है, इन सब में आपको देखने मिलेगा, आपको मैं एक्स्प्लेन कर रहा हूँ है, यह फे इन हाल पस तो हीश, मैंने बताः था कि, जो आप पहले आपने पढ़ा होगा, सेंस और्गन में, इन In some animals, you can see the ear, in some you cannot, in some you cannot, we cannot see a bird's ear, तो हम किसी भी bird's ear को नहीं देख सकते हैं, a bird has tiny holes on both sides of its head, तो birds जो होती है, उसके both sides में क्या होता है, head के, बहुत ही a tiny hole, नहीं बहुत ही चोटा सा hole होता है आपका, जो कि सुनने के लिए help करता है, जनरली the holes are covered with feathers, और जो holes होते हैं, वो covered रहते हैं, feathers को प्रोटेक्शन मिलता है उनको उससे, they help the bird to hear, और ये help करता है, जो कि होल होता है आपका, if you look carefully, अगर आप यहां से देखो, you will see tiny holes on the lizard head, these are its ear, तो आपको जो अपने कभी laser अपने घर में छेपकली देखी होगे, तो उसका जो tiny hole होता है, head side में, both side, तो वो क्या होता है, आपका head के both side में, वो उसका क्या होता है, ear होता है, जो कि help करता है सुनने में, a crocodile has, also has ear like this, but we cannot see them easily, crocodile में भी होता है यहां, लेकिन हम इसको easily नहीं देख पाते हैं, so class, thank you, यहां पर आपका video lesson number one का session end होता है, hope all of enjoy this session, कोई query हो आपकी, तो जरूर आप comment sections में, जो क्रूगल आशरूब है, उसमें आप comment करना, बिल्कुल आपको response दिया जाएगा, आपको assignment मिल जाएगा, आप assignment complete करते रहना, आपको notebook में complete करते रहना, आपको जबी school open होगा, तो इसको teachers के तुरू verify और check कर दिया जाएगा, thank you class,